हेलो फ्रेंद्स वेल्कम टे आनादर वीडियो अप स्टॉक मर्केट आज हम डिसकस करने वाले उच्चीबन स्मॉल फिनांस बैंक और उच्चीबन फिनांशियल सर्विस लिमीटेड के बारे में सबसे पहले हम जान लेते कि न्यूस क्या है इन एप्रिल ते आस्सोसियेशन आरिबियाई को एक अप्लिकेशन दिया था जहां पर उन्होंनों ये कहा था कि स्मॉल फिनांस बैंक वान टू मर्च यानि सभी स्मॉल फिनांस बैंक को ये पर्मिशन मिले कि वो अपने होल्डिंग कंपनी के साथ मर्जर कर सके इस पर्टिकुलर चीज को अप्रूबल मिल किया है कि उन्होंने उद्जिबन स्मॉल फिनांस बैंक और उद्जिबन फिनांस सर्विस के साथ अमल्गमेशन का प्रोसेस को स्टार्ट किया है इनिशियेशन लिया है इस डिसिशन ऑफ मार्च दा होल्डिंग कंपनी विद इसेल्फ काम आफ्टर रिजर्व बैंक इसेल्गमेशन फिनांस सर्विस लिमिटेट के लिए क्योंकि अगर हम प्रिकुलर कंपनी के बारे में कुछ और चीज़ देखें तो उद्जिबन फिनांस बैंक इसका मार्केट कप 2,482 करोर है रोसी 4.28 एड जो रिटर्र उन इक्विटीव वो नेगेटिव 7.23% 152 एक साथ 311, 152 एक साथ अगर उद्जिबन फिनांस सर्विस का कंपेर करें तो उद्जिबन स्मॉल फिनांस बैंक इसा मार्केट का मार्केट का 5,271 करोर स्टॉक का एपी बहुत एग्रेसिव है 635, रिटर्न अन इक्विटी परसें रिटर्न इक्विटी 0.26% स्टॉक का जो करेंट प्राइस है वे 30.5, 52 इसलो 44.6 और 52 इसलो 26.5 अला के यह कंपनी इस नौट आ लॉस्मेकिंग कंपनी और इसका मार्केट काप ज्याद है तो उद्जिबन स्मॉल फिनांस सर्विस के साथ मर्ज होता है तो बेनिफिट ओबियसली उद्जिबन फिनांस सर्विस के शेर होलेडर को ही मिलेगा क्योंकि इस लॉस्मेकिंग कंपनी विधा वेरी लो मार्केट काप सिर्फ 2482 करोर वहीं पिजिबन स्मॉल फिनांस बैंक का मार्केट काप अलमोस इसके डबल है और इसका वैलुएशन बहुत एग्रेसिव है लेकिन यह निउस आने के बाद हमने बहुत बड़ा पॉजर्टीव है इसलिए 20% का अपसर्कित हमने देखा तो आने वाले दिनों में शायद स्टाक में हम और ज्यादा अपसाइट देखे यह ता वीडियो को लेगे एक शॉट आनलिजिस वीडियो इंफोने वीडियो में आचला है चानल को लाइक सब्सक्रा स्टाइब आफ शायर काना मत बोलेगा सिवने नेक्स्ट वीडियो गाई तिल देन गुडबाई